प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपनी पढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे, रात भर जग करके आप पढ़ रहे होंगे क्योंकि अगले दिन आपका पेपर है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि देखिए लिखा हुआ है बोर्ड परीक्षा 2022, आज रात बस इतना जान लो। प्यारे बच्चों, आज की ये वीडियो जो है बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाली है क्योंकि रात भर का टाइम बचा हुआ है और अगले दिन आपका बोर्ड परीक्षा है। कहने का मतलब बोर्ड परीक्षा देने जाने से पहले वाली रात में आपको मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको अगर आप अप्लाई करते हैं तो मेरा यकीन मानिए, भले ही आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा हो, आपने किताब खोलकर भी ठीक से ना देखा हो, और मैं आपको जो जो तरीका बता रहा हूं आप वो सब कुछ अगर फॉलो करते हैं तो आप बहुत ही अच्छा नंबर ला पाते हैं। और अगर आपने साल भर थोड़ी बहुत भी मेहनत की होगी, थोड़ा बहुत भी आप पढ़े होंगे, तो देखिए क्या लिखा हुआ है, कम से कम 90% प्लस मार्क्स आपके बहुत ही आसानी से आ जाएंगे। जी हां, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूं। अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते हैं और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करते हैं ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, तो निश्चित रूप से ही आप लोग जो है 90% के बहुत ही करीब पहुंच जाओगे और बहुत ही अच्छे नंबर आप प्राप्त करने वाले हो। तो ये वीडियो आप अंत तक जरूर देखते रहिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल वीडियो होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा आपको जिसकी हेल्प से जितना भी ज्यादा आपके माइंड में अभी टेंशन है कि मेरा एक दिन बाद पेपर है, कैसा जाएगा कैसा नहीं जाएगा, वो सारी टेंशन दूर हो जाएगी, आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा और आप अपने board एग्जाम में बहुत ही अच्छा नंबर ला पाओगे। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को पहले तो आप अपने सारे फ्रेंड्स के पास फटाफट से शेयर कर दीजिए, टाइम बिल्कुल भी नहीं बचा हुआ है, बहुत ही जल्दी जल्दी में मैं ये वीडियो भी बना रहा हूं और आपका पेपर भी है कल, तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके अपने फ्रेंड्स के पास भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, कौन सी है वो ट्रिक? देखिए प्यारे बच्चों, लिखा हुआ है बोर्ड परीक्षा 2022, आज रात बस इतना जान लो। देखिए प्यारे बच्चों, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, चाहे कुछ हो, देखिए चाहे कुछ याद हो या ना हो, लेकिन फिर भी आपके 90% प्लस नंबर आएंगे ही आएंगे, ये निश्चित रूप से ये तय है। देखिए प्यारे बच्चों, अगर आपने जितना जितना ज्यादा पढ़े होंगे उस बेसिस पे तो आपको बहुत हाईएस्ट आ जाएगा, लेकिन अगर आपने कुछ भी मेहनत नहीं की है फिर भी मैं आपका 80 90 कहीं नहीं जाने दूंगा, अगर आपने चैनल से निश्चित रूप से अगर आपने ठीक से पढ़ाई की है तो। चलिए प्यारे बच्चों देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। इस वीडियो को देखने के बाद बोर्ड परीक्षा में 90% प्लस आने की गारंटी। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों क्या लिखा हुआ है। देखिए मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिस जो कि बिल्कुल बिल्कुल जेन्युइन ट्रिक है। प्यारे बच्चों देखिए, जैसा कि एग्जामिनर जो आपका होता है, एग्जामिनर कॉपी चेक करते टाइम पर, ये सबसे जरूरी चीज है। देखिए एग्जामिनर कॉपी चेक करते टाइम पर वो सब कुछ नहीं पढ़ता है। प्यारे बच्चों, वहां पर जो है इतनी ज्यादा कॉपीज होती हैं चेक करने के लिए, उन टीचर्स के पास में इतना ज्यादा टाइम भी नहीं होता है। अब आप ये मान के चलिए कि एक कॉपी को चेक करने के लिए मुश्किल से मुश्किल उनके पास तीन मिनट रहता है, नहीं तो एक प्रकार से आप देखा जाए तो दो ही मिनट रहता है। कितना मिनट रहता है? दो ही मिनट रहता है उनको एक कॉपी चेक करने के लिए। अब उस दो मिनट के उस दो मिनट के टाइम पीरियड में उनको पूरी की पूरी कॉपी को देखना रहता है, सबके सामने नंबर लिखना रहता है उनका, और उसके बाद उन सभी को जोड़ करके लास्ट में आपको लिखना पड़ उनको लिखना पड़ता है कि कितना नंबर पाए हैं वो, और उसके बाद अटेंडेंस वगैरह भी उनको चढ़ानी पड़ती है। तो उस दो मिनट के बीच में वो कितना कुछ कर लेंगे, और आपने कॉपी लिखी हुई है कई सारे पेजेस का, बी कॉपी तक लेकर के। तो प्यारे बच्चों, उस बीच में क्या होता है, एग्जामिनर के पास में उतना टाइम नहीं होता है कॉपी चेक करने के लिए। कहने का मतलब यह है कि एग्जामिनर कभी भी आपका एक एक वर्ड पढ़ के कभी भी नहीं चेक करता। यहां तक कि जो पहली कॉपी चेक करता है एग्जामिनर, उसमें भी एक एक वर्ड नहीं पढ़ता है। अब इसका मतलब यह हुआ प्यारे बच्चों कि एग्जामिनर कॉपी चेक करता कैसे है। देखिए एग्जामिनर इस बेसिस पे कॉपी चेक करता है कि उसने एक दो कॉपी जैसे चेक की, स्टार्टिंग के क्वेश्चंस अगर उसने देखे ठीक है तो बाकी के भी अच्छे नंबर देता चला जाता है। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, देखिए क्या लिखा हुआ है, बहुविकल्पीय प्रश्न, जो कि ऊपर ऊपर से ही दिखते रहते हैं। एक हो गया बहुविकल्पीय प्रश्न और दूसरा हो गया अति लघु उत्तरीय प्रश्न। कौन सा हो गया? अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि वेरी शॉर्ट में आता है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। ये अगर आपने सही किए हैं प्यारे बच्चों, जो कि इधर उधर से कहीं ना कहीं से बहुविकल्पीय और अति लघु उत्तरीय, ये दोनों जो है सही हो ही जाता है। उसके बाद के जो नंबर हैं वो मैं आपके कहीं नहीं जाने दूंगा। जो अति लघु उत्तरीय बहुविकल्पी है ये तो कहीं ना कहीं से आपका सही हो ही जाता है, बहुत ही छोटे क्वेश्चंस होते हैं, ये लगभग आपको याद रहते भी हैं, अगर नहीं भी याद रहते हैं तो ये कैसे न कैसे करके पेपर लास्ट तक जमा होने से पहले पहले ये हो ही जाता है। उसके बाद प्यारे बच्चों क्या होता है, उसके बाद के जो क्वेश्चंस होते हैं इनमें तो देखिए फिक्स मार्क्स होते हैं, लेकिन उसके बाद के जो क्वेश्चन होते हैं उनमें कोई भी एक एक चीज नहीं पड़ता है, उसमें केवल इतना देखता है कि कौन सा प्रश्न है। कहने का मतलब लघु उत्तरीय है तो कितना बड़ा कितना बड़ा लिखना चाहिए आंसर, अगर अति लघु उत्तरीय है तो कितना बड़ा लिखना चाहिए, और अगर दीर्घ उत्तरीय है तो कितना बड़ा लिखना चाहिए। मेरा कहने का मतलब यह है कि एग्जामिनर देखता है कि कितने बड़े में लिखा हुआ है, जितना उसके लिए क्वेश्चन के लिए चाहिए क्या उतना इनफ है। अगर उतना लिखा हुआ है आंसर और साफ सुंदर राइटिंग में लिखा है, कहीं काट पीट नहीं है, तो मेरा यकीन कीजिए एग्जामिनर अगर आपने जो है पूरा अगर आपको सही सही लिखा है तो आपको फुल मार्क्स देगा। लेकिन अगर आपने गलत भी थोड़ा बहुत लिखा है या फिर यूं कहें कि राइटिंग आपने सब कुछ सही सही लिखा हुआ है, केवल कहीं पर थोड़ी बहुत गलतियां भी हैं लेकिन आपने काटा नहीं है, तो फिर भी पांच में से देखिए पांच में से चार नंबर तो वो आपको दे ही देगा। अगर आपने कुछ भी उसमें ठीक ठाक सा लिखा है तो, अगर उसमें ज्यादा काटपीट नहीं किया तो आपको चार नंबर दे ही देगा। और एक चीज जो सबसे जरूरी चीज है, देखिए देखिए प्यारे बच्चों, साफ सुंदर लिखो, कुछ भी काटो काटो पीटो नहीं, कुछ भी काट पीट नहीं करना है आपको। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है कि आपको एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, क्योंकि प्यारे बच्चों मैंने आपको देखिए कई बार बताया है, अगर आपका प्रश्न पांच नंबर का है, अगर आप उस प्रश्न को बिल्कुल ही छोड़ के जाते हैं, करते ही नहीं है, तो आपको निश्चित रूप से ही जीरो नंबर मिलेंगे, उसमें कुछ भी नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर आपने साफ सुंदर राइटिंग में अपने मन से ही बना करके कुछ भी लिख दिया है, उसमें भले ही आपको वो प्रश्न का उत्तर ना आता हो, आपने उसमें कुछ भी लिख दिया है बना करके अपने हिसाब से उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी, तो पांच में से अगर वो ध्यान नहीं दिया उस क्वेश्चन पर ठीक से और राइटिंग देखा ठीक है और कितना लिखा है ये देखा ठीक है, तो हो सकता है पांच में से पांच दे दे। अगर पांच ना भी दे तो हो सकता है आपको चार तो दे ही देगा। लेकिन अगर आप उसको छोड़ करके आ जाएंगे तो आपको उसमें से कुछ भी नंबर नहीं मिलेगा, जीरो नंबर मिलेगा। तो प्यारे बच्चों इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं, देखिए कितना टॉपिक्स मैंने यहाँ पर देखिए कितने ट्रिक सेलेक्ट किए हुए हैं। एग्जामिनर सब कुछ प्यारे बच्चों एग्जामिनर पे ही डिपेंड करता है। मान लीजिए आप बहुत ज्यादा पढ़ के भी गए हैं, एग्जामिनर अगर वो अगर ठीक से नंबर नहीं देगा तो आप क्या कर लेंगे। इसलिए जो है एग्जामिनर को ध्यान में रखते हुए हमको अपने पेपर को जो है देना है। देखिए क्या लिखा है, एग्जामिनर कॉपी चेक करते टाइम पे सब कुछ नहीं पढ़ता है, मुश्किल से एक मिनट में ही आपकी जो है कॉपी चेक होती है। उसके बाद साफ सुंदर लिखो, कुछ भी काटो नहीं। प्यारे बच्चों, अगर आपका कुछ गलत भी हो जाए तो आप काटिए नहीं, क्योंकि जहां पर आप काट देंगे वहां पर एग्जामिनर की निगाह सबसे पहले पहुंच जाएगी और वहां पर वो समझ जाएगा कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, वो थोड़ा नंबर काट लेगा। लेकिन आप अगर आप काटेंगे नहीं, अगर एक बार को आप उत्तर गलत भी लिख दिए हैं तो भी उसको पता नहीं चलेगा और वो नंबर देते हुए ऐसे चला जाएगा। तो प्यारे बच्चों, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं बिल्कुल भी आपको काट पीट नहीं करनी है। जितनी ज्यादा से ज्यादा अच्छी चीजें आप उसमें लिखे हैं उन सबको हाईलाइट करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि कॉपी खोलते ही एग्जामिनर की नजर उस वाले क्वेश्चन पे पड़े जिसको आपने अंडरलाइन किया हुआ है, जिसको आपने सही सही लिखा हुआ है। क्योंकि हर कॉपी हर कॉपी के पेज पे जो है ज्यादा देर तक वो नहीं टिकती उसकी निगाह, मुश्किल से दो चार सेकंड तक एक पेज खोलता है, उस पर रहता है, नंबर देता है, निकल लेता है आगे। तो ऐसा हाईलाइट कर देना है कि दो तीन जगह पर ही उसकी निगाह पड़े, उसके बाद फिर आगे पलट दे। ऐसे दिमाग लगा लगा के प्यारे बच्चों आप लोग बहुत ही अच्छा नंबर प्राप्त कर सकते हैं। और आप अपने फ्रेंड्स के पास में जल्दी से ये वाला वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इसकी हेल्प से बहुत ही अच्छे नंबर पा पाए। प्यारे बच्चों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि जो है यहाँ पर आपको आपकी पढ़ाई से रिलेटेड, आपके बोर्ड परीक्षा से रिलेटेड पूरी प्रिपरेशन कराई जाती है। और डिस्क्रिप्शन में हमारे जो टेलीग्राम का लिंक है और वेबसाइट का लिंक है वहां पर डाला गया है, वहां से आप Pdf वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, मिलते हैं ऐसी ही किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।